आज के इस वीडियो में आप जानोगे ciprofloxacin टैबलेट के बारे में, जो कि एक प्रकार का एंटीबायोटिक है। सो गाइस, हम इसके dose, uses, side effects, brand और कैसे काम करता है, एवरीथिंग इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो को करते हैं स्टार्ट। दोस्तों, ciprofloxacin जो है ये फ्लोरोक्विनोलोन क्लास के एंटीबायोटिक में आता है, जो कि ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है। मतलब ये सभी तरह के इन्फेक्शंस को ठीक करता है जो बैक्टीरिया की वजह से फैले हुए रहते हैं। जो बैक्टीरिया है ना, ये दो तरह के होते हैं, ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव। तो ये दोनों ही तरह के बैक्टीरिया के खिलाफ बहुत इफेक्टिव होता है, तभी तो ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम है। तो बात कर लेते हैं इसके यूजेस का। तो इसका हम यूज़ ईयर में बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के दौरान भी करते हैं। मतलब जो पेशेंट है उसके ईयर में स्वेलिंग यानी कानों में सूजन हो रखा हो, या उसके कान में दर्द हो रहा हो, या उसके कान से पस निकल रहा हो, तो इस दौरान इस टैबलेट का यूज़ करते हैं। और इसका यूज़ हम आरटीआई मतलब रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में भी करते हैं। मतलब जो पेशेंट है उसको सांस लेने में दिक्कत हो रहा हो, या उसको बार बार खांसी आ रहा हो इस इन्फेक्शन की वजह से, या फिर इस इन्फेक्शन की वजह से टॉन्सिलाइटिस हुआ हो, यानी उसके गले में जो टॉन्सिल है ना वो बढ़ गया हो, तो तब भी इसका use करते हैं। इसका use हम इंटेस्टाइन बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के दौरान भी करते हैं। मतलब जो पेशेंट है ना उसको Vomiting यानी उल्टी हो रहा हो, या फिर उसको डायरिया हुआ हो, या फिर उसको लूज मोशन हो रहा हो, तब भी हम इसका use करते हैं। और इस टैबलेट का हम तब भी use करते हैं बोन जॉइंट इन्फेक्शन यानी आपके जो जॉइंट है वहाँ पे इन्फ्लामेशन हुआ हो। और इसका use हम यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में भी करते हैं। जो आपका यूरिनरी ब्लैडर है ना और जो किडनी है, इनमें इन्फेक्शंस की वजह से प्रॉपर यूरिनेशन नहीं हो रहा हो, यानी प्रॉपर जो है वो यूरिन नहीं निकल रहा हो, तब भी हम इसका use करते हैं। और भी बहुत सारे इसके यूजेस है, जैसे स्किन एलर्जी के दौरान भी हम आप इसके use कर सकते हो। सो गाइस, अब हम थोड़ा इसके ब्रांड्स के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे ये कई ब्रांड्स में अवेलेबल है, जैसे सिप्लॉक्स, सिपकॉर, रेसिप, सिप्रोडेक, सिप्रोफेन। तो गाइस ये आपके नियर बाई स्टोर में देख लेना है, बहुत तरह के ब्रांड और जेनरिक नेम से भी अवेलेबल है, तो आपको वो ले सकते हो। तो इसके टैबलेट के बारे में थोड़ा सा बात करें तो जो इसका टैबलेट है ना, ये फिल्म कोटेड टैबलेट होते हैं। मतलब ये डायरेक्टली आपके इंटेस्टाइन में जाके एब्जॉर्ब होते हैं, जो कि एक अच्छी बात है। और आपको स्वेल यानी निगलने में भी दिक्कत नहीं होगा फिल्म कोटेड होने की वजह से।
और यह आपको 250 mg और 500 mg में देखने को मिल जाएगा। सो, अब हम इसको बात कर लेते हैं किस डोज में लेने को। तो ये आप डॉक्टर से बिना पूछे मत लीजिएगा, एक बार डॉक्टर से कंफर्म ज़रूर करिएगा। तो डॉक्टर जो है वो बोलता है अकॉर्डिंग टू पेशेंट के हेल्थ देख करके कि इसको जो use करना है वो ओनली रात में करना है आफ्टर मील लेकर के, या फिर मॉर्निंग में और नाइट में, दो टाइम आफ्टर मील लेके इसका use करना होता है। बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट्स का, तो इसका साइड इफ़ेक्ट बात करें तो नोजिया हो गया, Vomiting हो गया, मसल में क्रैम्प्स आना या वीकनेस होना, तो ये सब इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हैं। बात करें इसका मतलब कि कुछ use ना करने के लिए, जैसे एंटासिड्स जो ड्रग्स होती हैं तो उसके साथ आप ये टैबलेट नहीं ले सकते हो ciprofloxacin का, और जो प्रेग्नेंट वुमेन है उनको भी ये नहीं लेना है। तो गाइस ये हो गई कुछ बातें जिस दौरान आपको ये टैबलेट्स नहीं लेना है। बात कर लेते हैं थोड़ा इसके मैकेनिज्म का कि ये कैसे काम करता है। तो I hope आप गाइस देख सकते हो जैसे स्क्रीन पे जो बैक्टीरिया होते हैं इनके पास, सभी के पास अपना डीएनए होता है, और ये डीएनए से ही तो मल्टीप्लाई होते हैं, और एक से दो, दो से चार, ऐसे ही मल्टीपल बैक्टीरिया होने की वजह से, इन्हीं की वजह से तो इन्फेक्शन हो रहा है। तो क्या होता है ना कि जो ये बैक्टीरिया है इनके पास जो डीएनए है उसको रेप्लिकेशन करना पड़ता है एक से दो होने के लिए, और ये रेप्लिकेशन कौन करता है? डीएनए करता है। तो डीएनए के पास एक एंजाइम चाहिए होता है जिसका नाम है डीएनए गायरेज। ये डीएनए गायरेज है ना, यही हेल्प करवाता है इन बैक्टीरिया को रेप्लिकेशन के लिए। तो ये जो टैबलेट है ना, इसका काम है कि उस डीएनए गायरेज जो है उसको इनहिबिट कर देना, ताकि ये मल्टीप्लाई नहीं कर पाए, जिसकी वजह से यह इन्फेक्शन जो है वो नहीं फैला पाएंगे। सो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।